दोस्तों अगर आप भी हो फैंटेसी लवर और आप भी खेलते हो Grand league, तो ये जो वीडियो होने वाला है आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में आप सभी को देने वाला हूँ छः Grand league की टीम। साथ साथ हम बात करेंगे small league टीम के बारे में और एक बड़ा गिव अवे है उसके बारे में आप सभी को इन्फॉर्मेशन देनी है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखेगा और पूरा देखेगा, तभी आप वीडियो को समझ पाओगे। उससे पहले पहले फ्रेंड्स एक छोटी सी कंप्लेन है आप सभी के लिए कि आप वीडियो को आजकल लाइक नहीं करते हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दिया करो, क्योंकि आपके एक लाइक से ही हमें मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले तो आप सभी को मैच के डिटेल बता दूं। ये जो मुकाबला खेला जाएगा वो खेला जाएगा Rajasthan royal versus Chennai super king के बीच में। आईपीएल 2022 का ये नेक्स्ट मुकाबला है आज शाम को साढ़े सात बजे से। तो पहले तो हम बात करेंगे दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में कि कौन कौन से बदलाव आज आपको देखने को मिलेंगे, क्या हमारी क्या पॉसिबल प्लेइंग इलेवन आज की रहने वाली है। फिर हम डायरेक्टली आएंगे ऐप पर, फिर हम देखेंगे Grand league की टीम। चलिए एक बार देख लेते हैं इंफॉर्मेशन। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो मुकाबला है Rajasthan royal versus Chennai super king के बीच में 20 मई यानी कि आज खेला जाएगा शाम को साढ़े सात बजे ब्रेबोर्न स्टेडियम मुंबई के ग्राउंड पर। अब फ्रेंड ये जो वीडियो है थोड़ा शॉर्ट में कवर करेंगे, नोट्स के नोट्स हम थोड़ा शॉर्ट में कवर करेंगे, बाकी ऐप पर जाकर हम डीपली कवर करेंगे क्योंकि ये Grand league वीडियो है। फ्रेंड्स पहले तो मैं आप सभी को बता दूं ब्रेबोर्न स्टेडियम जो जाना जाता है पूरी तरह से बल्लेबाजी अनुकूल विकेट है विकेट है। यहाँ पर बल्लेबाजी बहुत बेहतरीन होती है। यहाँ पर गेंदबाजों के लिए इतना ज़्यादा एडवांटेज नहीं है जितना ज़्यादा बल्लेबाजों के लिए। तो मैं मान के चल सकता हूँ एक सौ सत्तर प्लस स्कोर, एक सौ सत्तर के करीब हमें स्कोर यहाँ पर देखने को मिल सकता है। बात कर ले दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो आप देखोगे यहाँ से राजस्थान रॉयल्स की टीम से अगर मैं बात करूं तो जोस बटलर के साथ में यशस्वी जायसवाल आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। दोनों बहुत ही अच्छे लाइन में नजर आ रहे हैं। फिर हम बात करें देवदत्त पडिक्कल और संजू सैमसन की। अब राजस्थान की बल्लेबाजी ने इस सीजन में कमाल किया, लेकिन जब बात आती है ब्रेबोर्न स्टेडियम की और वहां पर जब ये चार प्लेयर दे, देखने को मिलते हैं तो एक तो इन्फॉर्म बल्लेबाज, ऊपर से पिच पूरी तरह से बल्लेबाजी अनुकूल, तो ये चार प्लेयर आज के मैच में कमाल कर सकते हैं। फिर अगर शिमरोन हेटमायर खेलते तो सोने पर सुहागा हो जाएगा, क्योंकि भैया लंबे लंबे छक्कों के लिए जाने जाते हैं शिमरोन हेटमायर। फिर हम देखेंगे रियान पराग, रविचंद्रन अश्विन जो कि बल्लेबाजी में इन्हें प्रमोट किया जा सकता है जैसा कि रिसेंटली मैचों में किया है, हालांकि गेंदबाजी तो करते ही हैं। फिर ओबेड मेकोय आ गए, टीम के साथ जुड़ चुके हैं। फिर युजवेंद्र चहल, प्रसिद्ध कृष्णा और ट्रेंट बोल्ट जैसी इनके पास अच्छे गेंदबाज है। बात कर लेते हैं चेन्नई की टीम से, तो भैया ऋतुराज ऋतुराज गायकवाड़ और डीएन कन्वे बहुत अच्छे लय में नजर आ रहे हैं इस सीजन में। फिर मोइन अली हैं, नारायण जगदीशन या फिर रॉबिन उथप्पा में से कोई एक खेल सकता है। फिर शिवम दुबे, एम एस धोनी। फिर हम देखेंगे यहाँ से मिचेल सेंटर, प्रशांत सोलंकी, सिमरनजीत सिंह सिमरजीत सिंह, फिर महेश पथिराना और मुकेश चौधरी। अब फ्रेंड्स स्पेशल गेंदबाजी की बात करूंगा यहाँ पर, तो मुझे इस टीम के जो गेंदबाज अच्छे नजर आते हैं मुकेश चौधरी के साथ में इस मैच में अगर कमाल करते हैं सीएसके की टीम से, तो महेश पथिराना का एक बड़ा रोल इस मैच में हो सकता है। इस बात को आपको ध्यान में रखकर चलना है। हालांकि देखेंगे किस तरह के चेंजेस देखने को मिलते हैं, क्या ड्वाइन ब्रावो फिर से खेलेंगे, क्या महेश तीक्षणा फिर से खेलेंगे। हालांकि आईपीएल से तो ये टीम ऑलरेडी बाहर हो चुकी है। तो चलिए देख लेते हैं क्या रहेगी आज की हमारी छः Grand league की टीम।
उससे पहले फ्रेंड्स एक ज़रूरी अपडेट है, जैसा कि आप देख सकते हो Money Guruji नाम से हमारा टेलीग्राम है। जगह जब भी आप टेलीग्राम को फॉलो करते हो टेलीग्राम पर एक चीज़ जरूर नोट कीजिएगा, मेंबर को Money Guruji नाम से टेलीग्राम जरूर है, लेकिन पैंतीस हज़ार मेंबर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। उसी चैनल को जो अगर आपको फॉलो करना है सबसे बेहतरीन यही रहेगा। लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए, जाकर लिंक से हमें फॉलो कर लीजिए। बाकी जो चैनल है Money Guruji नाम से, काफ़ी लोगों ने फ्रॉड बन फ्रॉड बंदे, फेक बंदे, उन्होंने पूरा टेलीग्राम मेरा कॉपी किया हुआ है। तो जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए उसी लिंक से आप टेलीग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा फाइनल अपडेट के लिए। चलिए देख लेते हैं Grand league की टीम, small league की टीम। तो फ्रेंड्स जो मैं बड़ी अपडेट देने वाला था, जो बड़ा गिव अवे आने आने वाला है, वो आने वाला है फैन टू प्ले के ऐप पर। फ्रेंड्स फैन टू प्ले के ऐप पर आज अनाउंस हो जाएगा या फिर कल अनाउंस हो जाएगा। यहाँ पर बड़ा बिगेस्ट डिपॉजिटरी जो डिपॉजिटर होंगे उनके लिए बहुत बड़ा गिव अवे होने वाला है। बहुत सारे गैजेट्स वगैरह होंगे, जैसे कि मोबाइल फ़ोन्स वगैरह, मतलब बहुत सारी चीज़ें ऐसे होगी जो कि आप जीत सकते हो। जितना ज़्यादा आप डिपॉजिट करोगे, मतलब जो भी इन्फॉर्मेशन होगी आज या फिर कल मैं आपको दे दूंगा टेलीग्राम पर, तो टेलीग्राम से जुड़ जाए। और फ्रेंड्स अभी तक अगर आपने फैन टू प्ले ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो बहुत मिस बहुत कुछ मिस आप कर रहे हो। तो फैन टू प्ले ऐप को जरूर एक बार डाउनलोड कीजिए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। क्योंकि फ्रेंड्स जैसे ही आप फैन टू प्ले ऐप को डाउनलोड करते हो आपको जो बोनस मिलता है वो आप हंड्रेड परसेंट यूजेबल लीग में ज्वाइन कर सकते हो। पहले डिपॉजिट पर दो सौ परसेंट तक ये आपको बोनस दे रहे हैं, स्टार्टिंग के चार मैच तक ये आपको फ्री में खेलने का मौका दे रहे हैं और साथ ही साथ रियल एक्स्ट्रा कैश भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। लेकिन हाँ, स्पेशल आज यही है कि फैन टू प्ले पर जो आज या कल अनाउंस हो जाएगा, जो डिपॉजिटर हैं उनके लिए बहुत बड़ा गिव अवे, बहुत ज़्यादा बड़ा गिव अवे, तो जरूर से डाउनलोड कर लीजिए, मौके का फायदा उठा लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात कर लेते हैं small league टीम के बारे में, जो कि मैं फैन टू प्ले के ऐप पर ही बताऊंगा। विकेट कीपर सेक्शन की बात करें, जोस बटलर और संजू सैमसन को मैंने लिया है। चार बल्लेबाज मैं लेकर चलूंगा, ऋतुराज गायकवाड़, डियोन कन्वे, देवदत्त पडिक्कल और यशस्वी जायसवाल को। चारों के चारों अच्छी लय में नजर आ रहे हैं। फिर दो ऑलराउंडर मैंने लिए हैं, रविचंद्रन अश्विन और मोइन अली को। फिर हम देखेंगे तीन जो मैंने यहाँ पर गेंदबाज लिए हैं, ट्रेंट बोल्ट, युजवेंद्र चहल और मैंने यहाँ से लिया है तीसरा गेंदबाज, वो लिया है मुकेश चौधरी को। लेकिन अच्छे ऑप्शन की बात करूँ तो ओबेड मैकॉय का अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। साथ ही साथ मैं बात करूँ यहाँ पर तो प्रसिद्ध कृष्णा का अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगर आप मैक्सिमम प्लेयर मेरे पास राजस्थान के हो चुके थे, अगर आप राजस्थान का एक प्लेयर कम करके एक गेंदबाज बढ़ाना चाहे, बल्लेबाज कम कर कर गेंदबाज बढ़ा आप सकते हो, ये आप काम कर सकते हो। तो small league की जो मेरी टीम है फैन टू प्ले के ऐप पर आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार देखने को मिलेगी। Jos Buttler, Yashasvi Jaiswal, Sanju Samson, Devdutt Padikkal top four को मैंने लिया है। Devon Conway, Ruturaj Gaikwad, Moeen Ali top three इस टीम के मेरे पास आ गए। फिर यहाँ से आप देखोगे रविचंद्र अश्विन बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, कहीं ना कहीं पॉइंट देकर जाएंगे। युजवेंद्र चहल, ट्रेंट बोल्ट और मुकेश चौधरी। चेंजेस आप कर सकते हो, ओबेड मैकॉय को ले सकते हो या फिर प्रसिद्ध कृष्णा को ले सकते हो, एक परफेक्ट टीम आपकी बन जाएगी। कैप्टन मेरे रहेंगे जोस बटलर, वाइस कैप्टन मेरे रहेंगे मोइन अली। तो ये जो है small league की टीम है, फैन टू प्ले के ऐप पर जरूर डाउनलोड कीजिए fan to play app, link video के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। बात कर लेते हैं छह Grand league टीम के बारे में।
तो दोस्तों मेरी जो पहली Grand league टीम आपको देखने को मिलेगी, ड्रीम टीम आपको देखने को मिलेगी कुछ इस प्रकार से। Devon Conway, Ruturaj Gaikwad, Moeen Ali, Buttler, Sanju Samson, Devdutt Padikkal, Yashasvi Jaiswal, Ravichandran Ashwin, Yuzvendra Chahal, Trent Boult और मुकेश चौधरी। जो small league की टीम थी वही मेरी Grand league की टीम है। पहली टीम इस टीम से आपको क्या करना है फ्रेंड्स, जो छः टीम में देने वाला हूँ उस छः टीम से आप बीस टीम भी बना सकते हो। Grand league आप खेलिए, बड़ी लीग आप खेलिए, लेकिन जो स्मॉल लीग्स होती है, कम मेंबर वाली लीग्स होती है, दस हज़ार मेंबर, पाँच हज़ार मेंबर, तीन सौ मेंबर, पाँच सौ मेंबर, हज़ार मेंबर, जो कम मेंबर वाली है उसमें आप ज़्यादा टीम एंटर कीजिए, वहाँ पर आपके जीतने के चांसेस थोड़े से हाई रहते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो मैं छः टीम दूंगा उसमें आपको क्या करना है, छः टीम से ज़्यादा टीम बनानी है तो टीम सेम रखना, कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज कर लेना। कैसे करने, जैसे कि एक टीम में बटलर को मैंने कैप्टन किया, वाइस कैप्टन मैंने मोइन अली को किया है, दूसरी टीम में आप बटलर को कैप्टन करके आप वाइस कैप्टन आप युजवेंद्र चहल को कर लीजिए, तीसरी टीम में डियोन कन्वे को कैप्टन करके वाइस कैप्टन आप ऋतुराज गायकवाड़ को कर लीजिए। तो पहली Grand league की टीम इस प्रकार देखने को मिलेगी। सेकंड टीम में थोड़ा सा चेंजेस मैंने किया है, जोस बटलर, संजू सैमसन, यशस्वी जायसवाल को मैंने लिया, यहाँ पर देवदत्त पडिक्कल को मैंने मिस किया है। फिर डियोन कन्वे, ऋतुराज गायकवाड़ क्योंकि बल्लेबाजी अनुकूल विकेट है, रविचंद्रन अश्विन, मोइन अली, युजवेंद्र चहल, प्रसिद्ध कृष्णा, ओबेड मैकॉय और यहाँ पर मैंने लिया है आ, मुकेश चौधरी को। दो चेंजेस किए हैं। पहला चेंज मैंने यहाँ पर क्या किया है, देवदत्त पडिक्कल की जगह मैंने यहाँ पर प्रसिद्ध कृष्णा को लिया है और दूसरा चेंज मैंने किया है ट्रेंट बोल्ट की जगह ओबेड मैकॉय की किया है, क्योंकि मिडिल ऑर्डर में गेंदबाजी कर सकते हैं, वहाँ पर विकेट मिलने के चांसेस थोड़े से हाई रहते हैं। तीसरी टीम की बात करें तो तीसरी टीम थोड़ी सी यूनिक आपको देखने को मिलेगी, बटलर और यशस्वी जायसवाल। फिर पांच गेंदबाज मैंने लिए हैं राजस्थान के, क्योंकि राजस्थान की टीम मुझे मजबूत नजर आती है। रविचंद्रन अश्विन, युजवेंद्र चहल, ट्रेंट बोल्ट, प्रसिद्ध कृष्णा और ओबेड मैकॉय। फिर यहाँ पर मैंने लिया है पथिराना को, जो कि बहुत ही कमाल के गेंदबाज है। यहाँ पर आप मुकेश चौधरी को ले सकते हो। बाकी के जो तीन हैं सीएसके के main player Devon Conway, Ruturaj Gaikwad और मोइन अली, बल्लेबाजी जिस तरह का पीछे उसके अकॉर्डिंग मैं इन तीनों को लेकर चलूंगा। नेक्स्ट टीम की बात कर लें तो नेक्स्ट टीम में फिर से आप देखोगे जोस बटलर, देवदत्त पडिक्कल और संजू सैमसन, फिर डियोन कन्वे, ऋतुराज गायकवाड़ और मोइन अली। Grand league चाहे मैं खेल रहा हूँ लेकिन इन तीनों को बिल्कुल मिस नहीं करूंगा, इन पे मैं थोड़ा ज़्यादा भरोसा कर रहा हूँ क्योंकि पिच को देखते हुए। फिर युजवेंद्र चहल, प्रसिद्ध कृष्णा, ओबेड मैकॉय को मैंने लिया है और यहाँ पर मुकेश चौधरी और पथिराना मेरी टीम में आ जाते हैं। ध्यान रखना कॉम्बिनेशन ऐसे बनाने, मान लो पथिराना नहीं खेल रहा तो सीएसके का जो मेन गेंदबाज होगा हम पथिराना की जगह लेंगे। टीम का कॉम्बिनेशन मैं आपको बता दूँ, जो टीम के पैटर्न बनते हैं उसी टाइप से बनाना है आपको। जैसा कि मान के चलिए कि इस टीम में प्रसिद्ध कृष्णा नहीं खेलते, हम मान के चल रहे हैं, तो आपको क्या करना है, राजस्थान का एक प्लेयर यहाँ पर फिर से लेना है, गेंदबाज लेना है। पथिराना नहीं खेलेंगे तो सीएसके का एक मेन गेंदबाज यहाँ पर लेना है, बाकी आपको कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट टीम की हम बात करें तो नेक्स्ट टीम में मैंने ऋतुराज गायकवाड़ को न लेकर बटलर, देवदत्त पडिक्कल, यशस्वी जायसवाल, रविचंद्र अश्विन, युजवेंद्र चहल, प्रसिद्ध कृष्णा और रॉबर्ट मैकॉय, मतलब चारों मेन गेंदबाज राजस्थान के, फिर तीनों अच्छे बल्लेबाज राजस्थान के, फिर डियोन कन्वे, <clears throat> मोइन अली, फिर यहाँ से मुकेश चौधरी और पथिराना। पथिराना की जगह ब्रावो खेलते, मतलब ब्रावो या महेश तीक्षणा जो भी खेलते उसे हम अपनी टीम में लेकर चलेंगे। नेक्स्ट टीम की बात कर लें तो नेक्स्ट टीम आपको कुछ इस प्रकार देखने को मिलेगी। डियोन कन्वे, ऋतुराज गायकवाड़, मोइन अली पर मैं ज़्यादा भरोसा कर रहा हूँ। फिर संजू सैमसंग, देवदत्त पडिक्कल टॉप ऑर्डर मैंने मिस किया है राजस्थान का। फिर रविचंद्र अश्विन, युजवेंद्र चहल, ट्रेंट बोल्ट, प्रसिद्ध कृष्णा, मुकेश चौधरी और पथिराना। बाकी कोई भी चेंजेस करूंगा फाइनल अपडेट टेलीग्राम पर दूंगा, टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइए। टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, और fan2play app को डाउनलोड करना ना भूले, उसकी लिंक भी मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। और फ्रेंड्स एक ज़रूरी अपडेट, प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। मैं मान के चलो इस वीडियो पर आप अच्छा खासा लाइक करोगे, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you very much.